नमस्कार स्वागत है आप सभी का प्रतिपक्ष संबाद पर मैं हूँ आपके साथ मेगना सिश्टेवा बीजेपी और कॉंग्रेस ने लगभग अपनी लिस्ट जारी कर दी है नामांकर नो चुका है उत्राखन चुनाफ के लिए तैयारियां जोरो पर है लेकिन इस चुनाफ के बीच कई ऐसे दावेदार थे जिनको टिकेट नहीं मिला है नराशा साथ जलक रही है लेकिन कहीं न कहीं वो अपने आपको प्रबल दावेदार मानते थे हमारे साल फिलाल कालाडूंगी विधानसभा से यहां मौझूद है गजराज सिंग बिष्ट सर पहले तो आपका स्वागत है प्रतिपक्ष संबाद पर बहुत भाँ धन्यवात पुरीप्रदेश की जनता को न Sãoote करता हूं के माध्यम से और आपका हुआ जराजी अभी हम देख रहे थे आप ने आज कारिक्रम किया है जनसंभाद किया है जबकि काला डूंगी से विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने बंचिदर भगत को टिकेट दे दिया है तो आपको नहीं दगता कि आपके इस चुनावी मैदान में उतरने से बंचिदर भगत के साथ साथ अपकी पार्टी को भी नुकसान होगा क्या आप सोच रहे हैं आपकी आगे की रणनीती क्या है किस सुचार के साथ आप आगे चुनाव के लिए उतरने के लिए तयारी कर रहे हैं मेरा चुनाव लड़ने का मक्षद किसी को हराने या जिताने का नहीं है मेरा चुनाव लड़ने का मक्षद है इस विधान समा में लगभग 17 से 18,000 ऐसे मद्दाता हैं अभी 17 साल पूरी करके पहली बार मद्दान करेंगे और वो पहली बार एवियम पर अपना बटन दमाएंगे उस वो बटन दमाने वाले हैं और जो बटन दमाएंगे एवियम का तो उनके मन में एक निस्चित रूप से सवाल उठेगा कि क्या कभी हमारे लिए भी लोग बटन दमाएंगे, क्या हम भी राजनीती में आगे बढ़ेंगे, क्या हम राजनीती कर सकते हैं केवल उन लोगों की उनस भावनाओं को देखते हुए कि आखिर जिन लोगों के पास गौड फादर नहीं है, जिनकी दिल्ली में पकड़ नहीं है, जिनकी पाप पैसा नहीं है, जो गरीब लोग है, क्या उनका सपना देखना खराब है तो मुझे लगता है कि उनस सब की भावनाओं की कदर करते हुए, मैं इस चुनाओं में कोड़ा हूँ, जहां तक मेरा चुनाओं लड़ने का सवाल है, हमने, मैं पार्टी का सिभाई रहा हूँ, 34 वरसों तक मैंने वफादारी, इमानदारी के साथ पार्टी का काम किया है और अगर आप पार्टी के भी सीनियर लोगों से पूछेंगे, उनका एक आपके सवाल का जबाब यह होगा कि नहीं, घदराज सिंग भी भी पार्टी खिलाब कोई भगावत नहीं की, कोई काम ऐसा नहीं किया जिससे पार्टी की छभी को धक्ता पौँचे, लेकिन पूरे पौटी प्लस थे, कैबिनेट में मिनिश्टर है, उनको भी हटाया गया, और एक नारा दिया गया था कि युवाओं को हम आगे बढ़ाना का काम कर रहे हैं, वो कालणुगी में वो तलिसमें कैसे टूड़ गया, दूसरा भारतिय जन्ता पार्टी ने उतराखंड में यह न सत्रा का, दान सिंग भंडारी बीजेपी से, राम सिंग केडा कॉंगरेस से, संजीव कुमार संजीव आरिया बीजेपी से, सरितारिया कॉंगरेस से, ठिक पांस साल बाद उलट हो जाती है, संजीव आरिया कॉंगरेस से, सरितारिया बीजेपी से, राम सिंग केडा ज़द्धान्त वाद सिध्धान्त हैं जो एक मिनट में मैं तो दोनों दोलों से पूछना चाहता हूं कि आखिर देश के अंदर ऐसी कुछ जड़ी भूटी है ऐसी कौन सी दवाई है जो आदे मिनट में आपकी विचारधारा को पलट दे रही है आदे मिनट में आप अपने रज़ा जोड़कर दूसरे बिजारधारा में संव्डी हो जा रहे है केवल सीट के लिए सारी चीजें हो रही है केवल कुर्शी के लालज में आपको यहां तक मेरे चुनाव लड़ने का सवाल है भारतिय इंतापाट्ची के परदेश शद्दक सादर्णी मदन चवसिक जी ताकि जो नई पीडी है वो आगे तो बढ़े उनके लिए रास्ते द्वार तो खुलें वो किस प्रकार आगे बढ़ेंगे वई जिनके गौड़ फादर नहीं है जिनके पैसा नहीं है तो उनके राजनीती करना कोई अपराद है क्या है इस करण से हमने इसमें नामंकन क्या है कैसी भूमिका आपने निभाई है जो शायद कई जो कारे करता है वो निभाते आ रहे हैं और उन्होंने भी कही न कहीं सपना देखा था कि पार्टी की तरफसन को टिकेट दिया जाएगा ये भी कहा जा रहा था कि बंचीदर भगत जो है उनको लेकर लोगों में थोड़ी कि वो शुरुवात से पार्टी के साथ काम करते हैं युवा चहरा होते हैं पार्टी का लेकिन आखिर मौके पर पार्टी उनको नजर अंदाज कर देती है तो इसको लेकर आप क्या कहेंगे मैं समझता हूँ कि मैंने अपने जीवन में बहुत सारे संगर्च किये हैं बहुत सारी चीजों को लेकर मैं आगे बढ़ा हूँ यहां की छेतर की जनता जानती है कि मैंने क्या क्या काम इस छेतर के लिए कि लिए हैं उन सब जो मैंने काम क्यों लेकर मैं जनता के बीच में और मुझे खुशी इस बात कि है कि जनता बिना कहें मेरे, बिना मेरे फोन के वे मेरे पास फोन आ रहे हैं कि बेने हम आपके साथ हैं, उन्हें जरूप से नया वीजन लेकर आप इस विधान समा में आएंगे, तो मुझे उनका समर्थन मिला है, इस कारण से मैं जनता की वीच सानी है, तो आप बंचिधर जी के बेटे को दे दीजिए, आपको क्या लगता है कि बंचिधर भगत को जितना वक्त मिला है, इस विधान सभा शेत्र का विकास करने के लिए, क्या उस लिहास से विकास हो पाया है, जमरानी के मुद्दे को लेकर वो लगातार कहते रहे हैं, जम की समस्या को लेकर लगातार, वो कहते रहे हैं, लगता है कि हल निकल पाया है, और अगर नहीं निकल पाया है, तो ये जो सवाल है, जो अब आप खड़ा कर रहे हैं, वो पहले क्यों पाटी की तरफ से आपकी तरफ से खड़े नहीं किये गए? जम के रहे हैं, जम के रहे हैं, आप यह समझे लो कि यह इतने विधायक हैं, दोहजार चोदा में हलदवानी का इस्टेटियम बनना प्रार्म हुआ, वो राज दोहजार बाइस आगे, यानि 6 और 2-8 साल हो गया, इन 8 साल में वो इस्टेटियम पूरा नहीं हो पाया, जम्मे ने ग्यापन दिया उसमें जम्मे ने प्रिसर बनाया तब जाकर एक छोटे से इंडोर इस्टिडियम का वहाँ पर उधगाडन होता है मेरे खाल से 16 के आसपास आपका जू बनना प्रारंब हुआ आज उसकी केवल चार दिवारी बनके रह गई वो भी आधी बनी हुई है अखिर दो हजार दो में नारेंदर तिवारी जीने एक डिग्री कॉलेज खुला था कोटा बाग में उसका दो हजार आड़ नौ तक उसकी जमीनी कॉलेज के नाम पर नहीं यह चीज़ें कौन करेगा इस हलदवानी में मैं समस्ता हूं कि सेक्ड़ों ऐसे चातर चातर हैं जिनका 40% आती है उनको एड़ीसन नहीं मिलता मैं अब जाकर लामा चोड़ में चाहे सरकार किसी की बने कॉंगरिस की बने बीजीपी की बने लामा चोड़ में मैंने वह विवस्ता हैं कि अगले सरकार जो भी बनेगे उसे मजबूरन वहां पर डिग्री कॉलिज खोलना पड़ेगा हमने जवीन उसके लिए उसके प्रस्ताव बनाकर उसको पारिद करा दिया वो तो अगर आचार सहिंता तिंग चार दिन और बाद लगती तो निच्छी दूरुप सब्सक्राइब करा जाएगा हम बार बार रोजगार की बात करते हैं कालो ढूंगी खोल दिया जाएगा तो कम से 200-300 वहां से टेक्सिया चल जाएंगी उसमें लोगों को रोजगार मिलेगा आपका लदवागार छेत्र है आपका जो एको टूरिज्म है उसका डेपलेमेंट जब आप करेंगे तो लोग उसमें जुड़ेंगे और लोगों को रोजगार तक आप एक बार उस चेत्र को देख लिजिए और पहुत अपार संभाव नाए है बेस्व इस्तर की उहां पर त्योगताएं हो सकती है जिस दिन उनका कारिग्रम था माननी विधायक जी ने कह दिया कि यह मेरा विधायक चेत्र है जम मैं कोंगा तब आप यहां आएंगे व लेकिन नई पीडी को आप आगे तो आने दो पता नहीं कौन सी महत्वा कांसा है कौन सी ऐसी हिच्छा है कि जो मुझे लगता कि तीस सालों में नहीं पूरी हो पाए फिर मुझे ही लड़ना हम अगर इस बात को केवल मुझे टिकर दिया जाए तर मेरी अच्छी बात है कि आप दम रखते हैं अपनी सरकार की नाकामियों को जागर करने का है जो काम नहीं हुए अधूरे कामों को लेकर बात करने का लेकिन आपको नहीं लगता कि अभी मेश शर्मा कॉंग्रस से उतारे गए हैं वो अपनी मजबूत दावेदारी पहले प्रेजें कि ऐसा नहीं लगता कि महेश सरमाजी लगभग दो बार नरदली चुनाव लड़े हैं तीसरी बार वो कॉंग्रेस से लड़े हैं मैं आपसे क्यों इतना पूछना चाहता हूं कि इन दस सालों में कोई ऐसा उनका बयान मुझे दिखा दीजिए कोई ऐसी उनकी योजना इस बाद को सरकार के सामने रखा है मुझेए बयान तो बता है केवल वह सारक की बात वह भी खणेंज सब सब मनेगी करेंग चार क्रोड को दूसराइब निगी है सरग्ला पर अठीश की बता करेगा कρέ। एतना कहना है कि जब आप राईझीटि Almijnू किसी भी चेत्रम आपाते हैं तो आपका वीजन किलियर होना चाहिए कि हम उस विधान सभा को कहां से किस प्रकार आगे बढ़ा सकते हैं वह केवल वही बात साब इन्होंने सड़क नहीं बनाई मैं आपकी गली बना दूंगा गलियां भी बन जाएंगी सड़कां भी बन जाए और वो पक्ष काहो कोई काम करने को राजी नहीं कोई कहने को राजी नहीं काम तो छोड़े हैं तो मैं इन सब बातों को लेकर जाएंगे जनता इस बात को समझेगे सारे लोग समझेगे आखरी सवाल यह है कि अभी एक ट्रेंड सा चल पड़ा है कि निर्दली चुनावी मैदान में कई बागी उतर रहे हैं और जब पार्टी उन्हें मनाने आती है तो वो पार्टी का साथ देने के लिए आगे बढ़ जाते हैं लेकिन ऐसे में जनता की जो भावनाय होती वो आहत होती है जैसे आपकी आज जन संबाद में बहुत बड़ी संख्यावे लोग आये जन समर्थन था नजर आ रहा था कि आपके सपोर्टर बहुत जदा नाराज है पार्टी से और आपके समर्थन में चाहते हैं कि आप चुनाव लड़ें लेकिन अगर पार्टी आपको मनाने मानें लोगर मेंके तो आपको नहीं लगेगा वह जिरता के साथ खिलवार और क्योंकि चाहती है आप चुनाव लड़ी बड़ें कर प्रशारी को on ने कहा कि हम एक सध्धान्तिक राजनीति करना चाहते हैं आखिर उस आप राजनीति किस दोर ले जा रहे हैं फिर मैं आप से कह रहा हूँ मैं किवल विधायक बनने के लिए नामंकन किया है कि आखिर इन चीजों की कौन बात उठाएगा मेरा जनसंबाद में भी कहा जीतूं हरंव अलग है लेकिन बातों की जिगर होना चिया जहीं बातों की चर्चा होनी चाहिए कि आखिर जो बनना चाहिते में उनके हैं इस साथाई कंतर से a आब के मत की कीमत अम्मानी के मत की कीमत की बराबर है अगर इस देश का कोई मजदूर मतoserestä करता है तो मने उद्योगत्ति मत मतर दो की मतरी सोचना जागरूप होकर अपना बपातो गडार आप एक बार उनसे पूछे तो सही, उनसे आप अपने प्रश्ण तो करिए कि आपने इतने साल मैं कहता हूं कोई बिधाग नहीं बना लेकिन उससे पूछने का करतब भी बनता है जनता कि आप किस चीज को लेकर आप आ गए रहे हैं जो बर्तमान है वो भी कहता हूं गुल खटनजय मनाएं जो बिवक्त करेंगे लड़ता है वो भी कहता हूं कियोवल खटनज की राज निती करेंगे हम नामकणमा आगे हम साधी में आगे हम इस ंडरी की से करेंगे आखिर जो इस चेत्र के विकास के लिए जो वीजन है वो किसके पास है इन सब बातों को जनता ने भी पूछना चाहिए तब जाकर जो चुनावी मैदान में उत्रएंगे तो मुनको लगेगा कि नहीं अब जनता आप जाकर हुए और हमसे प्रश्ण कर रही है इन सब बातों को लेकर हमने यह नामकन क्या है और निश्ची दूप से हम चुनाओ लड़ेंगे और चुनाओ लड़कर जो भी फैसला में आज जनता के वीच में अगर आपने मेरा भासन सुना होगा मैंने का अपना जीवन में अपना राजनीतिक भश से आपके चरणाव में इच लेकिन कॉंग्रस हो चाहे वीजेपी इस बार उन्हें सोचना होगा कि कई कारेकरता जो शुरुवात से काम करते हैं संघर्ष करते हैं जो अपने आपको प्रभल दाविदार मानते हैं अगर उनको मौकर नहीं दिया जाएगा तो दोरों ही पार्टियों को आने वाले चुन नमस्कार धन्यवाद